Hello students, I Rachna Sharma. I welcome you all my YouTube channel Sharma Study House. Today we are going to solve 9th class English worksheet number 51 and dated on 7 November 2020. जैसे बच्चे आप सबको पता है, यहाँ पर अपना नाम लिखना है और यहाँ पर अपनी क्लास टीचर का नाम लिखना है। तो आज बच्चों हम क्या करने वाले हैं, देखिए आज हम आपकी हॉबीज़ के बारे में पढ़ने वाले हैं। सभी को अपनी हॉबीज़ को बताना, अपनी हॉबीज़ को किसी को बताना कि हमें क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है, सबको अच्छा लगता है ये। तो आज हम यही करने वाले हैं। बड़ी ही इंटरेस्टिंग सी आपकी वर्कशीट है और इसके साथ साथ आप इसमें अपनी Diary Entry जो आपकी एग्ज़ाम में आती है, आपके सिलेबस में Diary Entry है नाइन्थ में, तो उसको भी हम साथ ही साथ सीखेंगे। तो चलो पढ़ना शुरू करते हैं। Let's start. Hello students, today we are going to talk about our hobbies. बच्चों आज हम अपनी हॉबीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। देखिए, I like to cook in my free time. I also like to listen the music. ये बता रहा है कि कोई भी बता रहा है, जो भी देखो कोई भी किसी की हो सकती है हॉबी है कि मुझे खाना बनाना पसंद है खाली टाइम में और मुझे सॉन्ग सुनना पसंद है। देखिए, I am fond of reading novels, मुझे नॉवेल्स पढ़ना पसंद है। आई एन्जॉय मेकिंग वीडियोज़, मुझे वीडियोज़ बनाना पसंद है। नेक्स्ट है I like to play chess, मुझे चेस, चेस खेलना पसंद है। देखिए लड़की भाग दौड़ वाला खेल नहीं खेल सकती क्योंकि फिजिकली एबसेंट है, थोड़ी फिजिकली चैलेंजेस है, तो इसे क्या चेस खेलना पसंद है। और I love dancing, मुझे डांस पसंद है। तो ऐसे ही आप सबकी अलग-अलग हॉबीज़ होंगी, सबकी अलग-अलग पसंद नापसंद सबकी अलग-अलग होती हैं बच्चों, तो उन्हें हम अपनी हॉबीज़ बोलते हैं। तो आज जो आपको अपनी हॉबीज़ को ही बताना है, इमेजिन करना है। देखिए, इमेजिन you are Trisha या Tirath, you are participate in the activity with your classmates in Zoom class as describe in a picture given below. आपको देखिए पिक्चर दी गई है। आप आजकल आपको पता है कोरोना की वजह से आपकी जो क्लासेस हैं वो सारी ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं। गूगल मीट पर, जूम पर, यूट्यूब के या व्हाट्सएप पर, जैसे भी आपकी टीचर आपसे फेस टू फेस नहीं हो रहे हैं, इंटरेक्ट कर रहे हैं आपकी ऑनलाइन क्लासेस के थ्रू। तो आप उस ऑनलाइन क्लासेस में पार्टिसिपेट किया है आपने, जहाँ पर आपको अपनी हॉबीज़ को बताना है और आप, आपने सुननी है बाकियों की हॉबीज़। तो आपने सपोज़ करो कि आपने आज सबकी, आज आपने ऐसी क्लास ली आज जिसमें हॉबीज़ को डिस्क्राइब किया गया, हॉबीज़ को बताया गया बाकी स्टूडेंट्स के द्वारा और आपके द्वारा। अब आपको अपने उन एक्सपीरियंस को जो आपको क्लास में एक्सपीरियंस हुआ उसे आपको अपनी डायरी में लिखना है और आपको उसमें रिपोर्टेड स्पीच यूज़ करनी है। रिपोर्टेड स्पीच जैसे किसी ने जो वर्ड कहे हैं उनको उन्हीं के शब्दों में बोलना। तो अब हम देखिए लिखना शुरू करेंगे Diary Entry. देखो बच्चों, Diary Entry का एक फॉर्मेट होता है। हमें कोई भी राइटिंग स्किल लिखने से पहले उसका फॉर्मेट फॉलो करना ज़रूरी होता है। सबसे पहले हम लिखते हैं डेट और डे, फिर टाइम, फिर होता है सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन में आएगा डियर डायरी, फिर यहाँ पर आपकी Diary Entry आ गई और लास्ट में आपका साइन या आपका नाम हो गया। या तो आप साइन करोगे S I G N sign, या नेम हो गया आपका। तो इस तरह से हमें Diary Entry ये रूल फॉलो करती है। पहले डेट और डे लिखेंगे, टाइम लिखेंगे, सैल्यूटेशन, उसके बाद डायरी लिखेंगे, उसके बाद अपना लास्ट में साइन। तो बच्चे आपकी हेल्प के लिए मैंने डायरी लिखी है, आपको इससे हेल्प मिलेगी। आप चाहे तो अपनी तरफ से भी अपनी, अपने तर, अपने शब्दों में अपनी डायरी लिख सकते हैं। डायरी लिखना सभी को पसंद होता है। जो दिन भर जो हुआ उसको रात को हम शाम को बैठकर डायरी में उत-, उतारते हैं। हम जो भी जो हम ये करते हैं यहाँ पर लिखेंगे हम सैटरडे। देखिए सात November, सेवन November ट्वेंटी ट्वेंटी और डे जो है हमारा सैटरडे है। आप सैटरडे यहाँ भी लिख सकते हैं। हमने लिखा है आगे, ये बच्चे यहाँ आएगा सेवन, टाइम पहले आना है सेवन पी एम और यहाँ आएगा डियर। ये राइटिंग टाइपिंग मिस्टेक हो गई है बच्चे। यहाँ पर देखिए सैटरडे आएगा, यहाँ पर सेवन पी एम आएगा पहले और फिर आएगा dear diary. Now due to the अपन, देखिए अब हमने ये तीनों हमने फॉलो कर लिए हैं। हमने डेट और टाइम लिख लिया है, डेट और डे और फिर टाइम लिख लिया और फिर हमने डियर डायरी सैल्यूटेशन में लिख लिया है। आगे हम इसमें करेंगे due to the corona, corona की वजह से all classes is going on Zoom app. सारी जो क्लासेस हैं हमारी वो कहाँ हो रही हैं? जूम ऐप पर, मीट ऐप पर, व्हाट्सएप पर एंड अदर मोबाइल ऐप और अन्य मोबाइल ऐप पर हमारी क्लासेस हो रही हैं, जैसे आप सबकी हो रही हैं। Today I enjoy my class very much. आज मैंने अपनी क्लास को बहुत एंजॉय किया। This was an interesting class. ये बहुत इंटरेस्टिंग क्लास थी। Teacher asked all students about their hobbies. Teacher जो हैं वो सभी बच्चों से उनकी हॉबीज़ के बारे में पूछ रहे थे, उनकी पसंद के बारे में पूछ रहे थे। जो हमारी टीचर थी आज की। Everyone was talking about like and dislike. हर कोई अपनी पसंद और नापसंद के बारे में बता रहा था। My classmate Nisha is physically challenged girl. जो मेरी क्लासमेट है निशा नाम की, वो फिजिकली चैलेंज्ड गर्ल है, चल नहीं पाती है, उस जो भी प्रॉब्लम है उसको फिजिकली। शी लाइक्स चेस, उसे चेस पसंद है because chess is indoor game, क्योंकि चेस जो है हमारा इंडोर गेम है, आप सबको पता है, कोई भी खेल सकता है उसे, उसे भाग दौड़ की जरूरत होती ही नहीं है। She can play it very easily, वह उसे बहुत आसानी से खेल सकती है। And she is very good in it, और वो चेस में बहुत अच्छी भी है, जो स्कूल में कॉम्पिटिशन होते हैं वो पार्टिसिपेट भी करती है उसमें। अनदर स्टूडेंट्स अमन, दूसरा स्टूडेंट जो था अमन, टोल्ड दैट, उसने बताया I like to read novel, मुझे नोवेल पढ़ना पसंद है। He is very studious boy, वह बहुत पढ़ाकू बच्चा है, क्लास में बहुत पढ़ाकू बच्चा है वो। रोहन टोल्ड एज, रोहन ने बताया, Rohan told that I like to dancing, Rohan ने बताया कि उसे डांस पसंद है। Everyone was talking interest, taking sorry taking interest in the class, हर कोई क्लास में एंजॉय इंटरेस्ट ले रहा था, हर किसी को अच्छा लग रहा था क्लास में, क्योंकि वहाँ पर सिर्फ हमारी बात हो रही थी, पढ़ाई की तो कोई बातें थी ही नहीं आज। I told that I like dancing, मैंने बताया कि मुझे डांस पसंद है। एंड मेकिंग वीडियोज़, और मुझे वीडियोज़ बनाना भी पसंद है, मैं वीडियोज़ बनाती हूँ। I have made videos on various dance form, मैंने बहुत सारे डांस फॉर्म पर वीडियो बना रखी हैं। Today we came to know about qualities of each, each other, आज हमें एक दूसरे की क्वालिटीज़ के बारे में जानने को मिला। देखिए हम यहाँ थे, today we come to know about quality of each other, आज हमने एक दूसरे की क्वालिटी को जाना है। It was memorable class for me, और जो आज की क्लास थी मेरे लिए मेमोरेबल थी। और जो बच्चे, बच्चों आपको क्वेश्चन में दिया गया आपका नाम है, आपको यहाँ पर खुशी नहीं लिखना है, जो ऊपर लिख दिया गया आपको वो नाम लिखना है। देखिए नाम क्या लिखा दिया गया है, यू आर त्रिशा। आप अगर लड़की हैं तो त्रिशा लिखेंगे, और आप अगर लड़के हैं तो दूसरा नाम जो है लड़के का आप वो लिखेंगे। तो वहाँ पे लिखना है यहाँ त्रिशा। तो हमने फॉलो कर लिया, हमने डेट, डे, टाइम, सैल्यूटेशन, ये बॉडी ऑफ हमारी Diary Entry और बाद में साइन। तो इस तरह से हमारी Diary Entry कंप्लीट हो जाती है। तो बेटा 9th class में आपकी Diary Entry आपके सिलेबस में है, तो आप इसको ध्यान से करेंगे और अपनी तरफ से कोई भी आपका कोई ऐसा मेमोरेबल जो भी आपका इंसिडेंट हो वो सब अपने डायरी में लिखने की कोशिश करेंगे। तो इससे आपकी, आपको मतलब प-, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, ये सब करने की, आपको डायरी लिखने की प्रैक्टिस हो जाएगी। तो बच्चों अगर आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।